नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. सबसे पहले तो नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ आप सभी दर्शकों को। नए साल पर किस्मत बदल जाए, इसके लिए हम बहुत सारे उपाय करते हैं। आज हम आपको ये भी बताएँगे कि क्या ऐसा चीज़ है जो किसी को भी मत दीजिएगा नए साल पर, क्योंकि अक्सर लोग गिफ्ट्स वगैरह देते हैं, एंजॉय करने का दिन है भाई। लेकिन इसके पहले दो बातें जरा ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले तो आप चाहते हैं आपका जीवन पूरा ही बहुत खुशियों से भरा रहे, तो आप हमेशा ही सकारात्मक सोच रखें। हाँ, हम कर लेंगे, क्यों नहीं होगा, अभी नहीं हो रहा है तो कल होगा, लेकिन होगा ज़रूर। यानी हमेशा अच्छा सोचें, क्योंकि अगर आप अच्छा सोचते हैं तो आपके साथ अच्छा ही होगा। और जो आपके सामने है उसका स्वागत करें। पीछे की बातों को लेकर रोना बिल्कुल भी मत रोइए और ना ही ऐसा सोचिए कितना अच्छा था ये वो, इस टाइप की चीज़ें मत आने दीजिए मन में, बल्कि आप आगे के बारे में सोचिए कि आगे आपको क्या करना है। कभी किसी से तुलना ना करें अपनी, उसने इतना तरक्की कर लिया, हम वही हैं, उससे क्या हुआ, आप तो खुशी हैं, खुशी से हैं, क्योंकि सामने वाला भले ही धन कमा लिया पर घर में तमाम तरह की परेशानियां हैं, पर आपके जीवन में कम से कम खुशियां तो हैं, आपके अपने तो आपके साथ हैं, यही काफ़ी है जीवन में तरक्की पाने के लिए। हमेशा ही धैर्य बनाए रखें और जितना आपके पास है उसमें खुश रहना सीखें, क्योंकि आपको तो पता ही है समय से पहले और भाग्य से ज़्यादा कभी किसी को कुछ भी इस दुनिया में नहीं मिलता। अपने लिए भी समय निकालें, थोड़ा वक्त खुद को भी दें, क्योंकि ये शरीर जो आपका है इसमें भाग्य बसता है, इसमें माँ लक्ष्मी इस शरीर में रहती हैं और आपको भाग्यवान माँ ही बनाती हैं। यानी सलीके से रहिए, करीने से कपड़े पहनिए, आप जिस भी पोजीशन में हैं पर रहिए टिप टॉप। हम हमेशा ही अपने दोस्तों से कहते हैं कि आप हमेशा ही एकदम टिप टॉप रहें, फोकस में रहें। क्यों? क्योंकि आप जितना खुशी अपने शरीर को देंगे, अपने इस आत्मा को देंगे प्रसन्नता, उतना ही ज़्यादा आपका भाग्य मजबूत होगा, क्योंकि आप शुक्र ही जीवन में खुशियाँ देता है। आप रह के देखिए, फिर देखिए कैसे शुक्रदेव मेहरबानी करते हैं आपके ऊपर। हमेशा किसी की भी होता है ना निंदा करना, ये बोल दिया वो, चीज़ों को इग्नोर करें, खुद के लिए सोचें, आगे बढ़ें, आपको कैसे आगे बढ़ना है, ये चीज़ें मायने रखनी चाहिए। और कोई भी चीज़ सीखने की उम्र ख़त्म नहीं होती, बल्कि जितना दुनिया में बहुत तरह के ज्ञान है, आप सीखना चाहे तो पूरी उम्र बीत जाएगी पर सीख नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत कुछ है सीखने के लिए। तो कोई भी चीज़ मौका मिलता है तो उसको सीखिए। अब हम बताएंगे नए साल पे आपको क्या किसी को नहीं देना चाहिए। तो नए साल पर घर में कोई भी टूटी फूटी चीज़ ना रखें, ये बैड लक का प्रतीक होता है। और अपने पर्स में ज़रूर थोड़ा सा ना थोड़ा सा कैश ज़रूर रखें, कॉइन नहीं, कैश। ऐसा करने से साल भर बरकत बनी रहेगी। और सबसे अच्छी बात क्या है ना, इस दिन किसी को भी धन मत दीजिए, ना ही किसी से लीजिए, क्योंकि हो सकता है पूरे साल आपको धन की परेशानी हो और इस नए साल पर चाकू, कैंची, छुरी वगैरह भूल कर भी मत खरीदिए जहाँ तक संभव हो। और कहते हैं नए साल पर चिकन, यानी जिसको हम मुर्गा कहते हैं, मुर्गा मुर्गी जो भी हो, उसको खाने से गरीबी आती है। इसलिए आप मछली तो खाइए लेकिन चिकन मत खाइए, ध्यान रखिएगा। अगर आप अंगूर खाते हैं नए साल पर तो आपकी किस्मत बदलते देर नहीं लगती, इसलिए नए साल पर अंगूर ज़रूर खाइए। और घर का दरवाज़ा मध्य रात्रि में दो मिनट के ही सही लेकिन खोलिएगा ज़रूर। नए साल पर इस बात का ध्यान रखें कि कोई चीज़ टूटे नहीं, क्योंकि बैड लक आता है। और काले रंग के कपड़े पहनने से परहेज करें। और आज के दिन अलमारी या फिर आपका पर्स खाली नहीं रहना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखें। आपके जो भी बिल आपको पेमेंट करने हैं, पैसे कहीं भरने हैं, तो एक जनवरी से पहले ही भर दें, इस दिन नहीं करें वो काम। और इस नए साल पर आपके घर में जिस भी व्यक्ति का प्रवेश होगा, पहला व्यक्ति, वो व्यक्ति कैसा है ये पहले सोच लें, क्योंकि बुरे व्यक्ति का प्रवेश होने से हो सकता है आपका साल गड़बड़ हो जाए। तो अच्छे व्यक्ति को ही घर में बुलाइए, ये ज़्यादा अच्छा है। किसी को तो कर्ज देना ही नहीं चाहिए, इस बात का खास ध्यान रखिएगा। और जैसा हमने कहा, इस दिन सब नहीं करनी है, पहले ही आप कर लें, ज़्यादा शुभ है। हर हर महादेव।